नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RCN news. आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी खबर के बारे में। आज के विभिन्न समाचार पत्रों में आपसे संबंधित कई खबरें छपी हुई हैं जो कि आपके लिए अति महत्वपूर्ण है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, जिससे अपनों को जानकारी प्राप्त हो सके। अगर आप इसी प्रकार की जानकारी चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार की जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। तो आइए पहली खबर के बारे में जान लें। पहली खबर है कि प्रमोशन न होने से नाराज है शिक्षक। जिले में एक हजार से अधिक अध्यापक प्रभारी हेडमास्टर के तौर पर कार्य कर रहे हैं। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। यह खबर पडरौना की है। जिले में एक हजार से अधिक अध्यापक प्रभारी हेडमास्टर के तौर पर कार्य कर रहे हैं। प्रमोशन के लिए ये शिक्षक कई बार आंदोलन कर चुके हैं। शुक्रवार की रात में दस बजे तक शिक्षकों ने धरना दिया। इन शिक्षकों ने प्रमोशन नहीं होने पर प्रभारी पद छोड़ने की बात कही। आपको मालूम होगा कि केवल यह पडरौना की बात नहीं है, केवल एक जिले की बात नहीं है, पूरे उत्तर प्रदेश की बात है। अगर एक जिलों में यह स्थिति है तो पूरे प्रदेश में क्या स्थिति होगी, आप लोग आकलन कर सकते हैं। यहाँ पर बताया गया कि टेट मोर्चा से जुड़े शिक्षकों का कहना है कि जिले में प्राथमिक और संविलियन समेत कुल दो हज़ार चार सौ चौंसठ विद्यालय संचालित हैं। इन विद्यालय में तैनात सहायक अध्यापकों की शिक्षा विभाग की तरफ से कई वर्षों से वरिष्ठता सूची जारी नहीं हुई है। विद्यालयों में रिक्त प्रधानाध्यापकों का कार्य भार वहां तैनात वरिष्ठ अध्यापकों को सौंप दिया जाता है। अंतर जनपदीय तबादला के चलते कई स्कूलों में कार्यरत प्रभारी हेडमास्टर का पद भी रिक्त हो गया है। शिक्षक नेताओं का कहना है कि अस्थायी व्यवस्था अल्पकाल के लिए तो ठीक है, लेकिन बिना प्रमोशन पाए शिक्षकों से अतिरिक्त कार्य लिया जाना उचित नहीं है, तो इन्हें प्रमोशन दिया जाना चाहिए, ऐसी मांग। अगर प्रमोशन होता है तो पद रिक्त होंगे और सहायक अध्यापक की भर्ती में पदों को जोड़ा जाएगा और पदों की संख्या बढ़ेगी, तो प्रमोशन होना चाहिए, आप लोगों को इनका समर्थन करना चाहिए। अगली खबर है कि निदेशालय ने मांगी ज्वाइन न करने वाले अभ्यर्थियों की सूची। असिस्टेंट प्रोफेसर के रिक्त पदों पर प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों को मिलेगी नियुक्ति। उच्च शिक्षा निदेशक ने सभी क्षेत्रीय उच्च शिक्षा अधिकारियों को जारी किया पत्र। तो बहुत ही अच्छी खबर है, यह विज्ञापन संख्या सैंतालीस की बात है। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत पैंतीस विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के एक हज़ार एक सौ पचास पदों पर भर्ती की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, लेकिन नियुक्ति पत्र मिलने के बाद भी तमाम अभ्यर्थियों ने महाविद्यालयों में ज्वाइनिंग नहीं किया है। उच्च शिक्षा निदेशक ने सभी क्षेत्रीय उच्च शिक्षा अधिकारियों को पत्र जारी कर ज्वाइनिंग न करने वालों की सूची के साथ अन्य जानकारी तलब कर ली है, ताकि रिक्त पदों पर प्रतीक्षा सूची या अतिरिक्त सूची के अभ्यर्थियों का चयन किया जा सके। तो बहुत ही अच्छी खबर है।
अगली खबर है कि हर माध्यमिक स्कूल की होगी खुद की वेबसाइट। अब वेबसाइट क्यों बनाया जा रहा है, इसके संबंध में आपको जानकारी होना जरूरी है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रदेश के माध्यमिक विद्यालयों में शैक्षिक सत्र 2021-22 से डिजिटल लिटरेसी को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। प्रत्येक विद्यालय की वेबसाइट तैयार करने के साथ स्कूलों में डिजिटल क्लासरूम, वर्चुअल लैब और कंप्यूटर शिक्षकों की व्यवस्था होगी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत माध्यमिक शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारियां शुरू कर दी हैं। योजना के अनुसार राजकीय विद्यालयों में 2021 से 22 से कक्षा 6 से कोडिंग लागू कर उसे चरणबद्ध तरीके से कक्षा 8 तक पढ़ाया जाएगा। शिक्षण, मूल्यांकन, नियोजन और प्रशासन में सुधार के लिए प्रौद्योगिकी के उपयोग के लिए राज्य शैक्षिक प्रौद्योगिकी मंच की स्थापना भी होगी। इसके जरिए नवीनतम ज्ञान, कार्यप्रणाली के नियोजन, क्रियान्वयन, समीक्षा और मार्गदर्शन परामर्श साझा करने का अवसर मिलेगा। तो बहुत से उपयोग होंगे खुद की वेबसाइट के। तो हर माध्यमिक स्कूल की खुद की वेबसाइट होगी, इधर उधर वेबसाइट पर भटकना नहीं होगा। अगली खबर है कि प्रमुख से प्रधान तक के पदों पर होगा बड़ा फेरबदल। panchayat chunav शासन निर्धारित की आरक्षण की सीमा 13 और 14 मार्च को जिला अधिकारी लगाएंगे आरक्षण पर अंतिम मुहर। सभी मतदान केंद्रों को 4 श्रेणियों में बांटे, ऐसा डीएम का कहना है। मतपेटिका की हुई मरम्मत, जिसमें आप वोटिंग करके पर्ची को डालेंगे। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है कि सोशल मीडिया पर वायरल होता रहा फर्जी आरक्षण। तो फर्जी आरक्षण की बात नहीं करनी है, जो आरक्षण सत्य है, जो ऑफिशियल है, उसके संबंध में बात करनी है। फर्जी आरक्षण से कुछ नहीं होता है। सोशल मीडिया पर इस तरह की खबरें समय समय पर आती रहती हैं। अगली खबर है कि बीएड का नया सत्र 2 अगस्त से, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। प्रदेश के बीएड कॉलेजों का नया सत्र 2 अगस्त से शुरू होगा। लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए शनिवार को शासनादेश जारी कर दिया गया है। विशेष सचिव मनोज कुमार की ओर से जारी आदेश में बीएड प्रवेश परीक्षा से संबंधित विस्तृत कार्यक्रम दिया गया है। प्रदेश भर के बीएड कॉलेजों में दाखिले के लिए आवेदन प्रक्रिया 18 फरवरी 2021 से शुरू होगी। आवेदन की प्रक्रिया 15 मार्च 2021 तक चलेगी। 16 से 22 मार्च के बीच ऑनलाइन आवेदन लेट फीस के साथ होंगे। 10 मई 2021 से प्रवेश पत्र डाउनलोड किए जा सकेंगे और परीक्षा 19 मई 2021 को प्रस्तावित है। परीक्षा में समय अनुसार बदलाव किया जा सकता है अगर स्थिति परिस्थिति सही नहीं रही, लेकिन आप लोग 19 मई 2021 की परीक्षा को मानकर तैयारी करें, बदलाव होने की संभावनाएं कम हैं।
अगली खबर है कि राहुल का मतलब तबाही की बातें, ऐसा वित्त मंत्री का कहना है। क्या ऐसा वित्त मंत्री को कहना चाहिए? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है, कभी बजट, कभी कृषि कानूनों का विरोध तो कभी चीन के मुद्दे पर बयानबाजी कर रहे कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी पर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण शनिवार को लोकसभा में बहुत आक्रामक आक्रामक नजर आई। तो मैं आपसे को बताना चाहता हूं कि राहुल गांधी अशिक्षित नहीं है। राहुल गांधी जो बोलते हैं वह सोच समझकर बोलते हैं, या कोई नेता हो किसी पार्टी का हो अपने हिसाब से सही बोलता है। फिलहाल राहुल गांधी पढ़े लिखे हैं, अब उन्हें लोग पप्पू कहते हैं, उन्हें पप्पू बना दिए हैं, लेकिन अगर उनकी बातें सुनी जाएं, उनका वीडियो देखिए, उनकी बातें सुने आप, तो आप उसकी गहराई पर जाएंगे तो आपको एहसास होगा कि वास्तव में राहुल गांधी की बातों में दम है। लेकिन आप उनकी बातें पूरा सुने, आपको बस हिंदू मुस्लिम ये होगा, 370 हट गया तो ये हो जाएगा, एनआरसी तो मुसलमान पाकिस्तान चले जाएंगे तो हिंदू ये हो जाएगा तो हिंदू ओ इस तरह की बातों पे ध्यान नहीं देना चाहिए। जो मजहब को बांटने का प्रयास करते हैं उस पर आपको ध्यान नहीं देना है। हमें अपने काम से काम रखना है और जो आगे होगा उसका निपटारा करना है। देश हित सर्वप्रथम हमारे खून में है। मैं अपने देश के लिए लड़ जाऊंगा, मिट जाऊंगा, मर जाऊंगा, लेकिन बांटने के क-, क-, काम करने वाले लोगों के साथ नहीं रहूंगा। आप लोग इसको ठान लें तो आगे भविष्य में आपको कोई बरगला नहीं सकता। अगली खबर है कि मांगी गई ज्वाइनिंग न करने वालों की सूची जैसा कि मेरे द्वारा अभी आपको बताई गई है। अगली खबर की panchayat chunav के चक्कर में फंसी परीक्षा की तारीखें, मई में हो सकती है ऑफलाइन वार्षिक परीक्षाएं। या प्रोफेसर राजेंद्र सिंह राज्य विश्वविद्यालय की परीक्षा की तिथि अभी घोषित नहीं की गई है। विश्वविद्यालय प्रशासन को panchayat chunav की तिथियां जारी होने का इंतजार है। हालांकि इसमें देर होने के कारण विश्वविद्यालय प्रशासन परीक्षाओं का कार्यक्रम पहले जारी कर सकता है, लेकिन इसे चुनाव और परीक्षाओं से टकराने की आशंका बनी रहेगी। ऐसे में वार्षिक परीक्षा मई में कराए जाने की तैयारी है। हालांकि इससे पहले विषम सेमेस्टर की परीक्षा होनी है। तो अब देखना होगा कि प्रोफेसर राजेंद्र सिंह अर्थात रज्जू भैया राज्य विश्वविद्यालय की परीक्षा तिथि का कार्यक्रम कब तक घोषित होता है। फिलहाल संभावना है कि फरवरी के अंतिम या मार्च के प्रथम पखवाड़े तक घोषित कर दिया जाएगा। अगली खबर है कि 12 पदों के लिए सिर्फ चौवन दावेदार, या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की खबर है। खबर है यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया कि सहायक वन रक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी 2020 की मुख्य परीक्षा शनिवार से शुरू हो गई है। इस परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों के लिए चयन के अवसर और अधिक बढ़ गए हैं। परीक्षा के लिए पंजीकृत चौरानवे अभ्यर्थियों में से केवल चौवन परीक्षार्थियों ने मुख्य परीक्षा के पहले दिन अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। इस परीक्षा के तहत 12 पदों के लिए अब केवल चौवन दावेदार रह गए हैं। इस भर्ती परीक्षा में एसीएफ का कोई पद नहीं है।
अगली खबर एसएससी की है। यहाँ पर एसएससी लिखा हुआ है, आज चौदह हजार से अधिक परीक्षार्थी देंगे परीक्षा। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया है कि कर्मचारी चयन आयोग ने शुक्रवार को कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल 2019 टीयर 2 परीक्षा रविवार को होगी। आयोग की ओर से देश भर में टीयर 1 परीक्षा में सफल कुल चौवालीस हजार आठ सौ छप्पन परीक्षार्थी टीयर 2 परीक्षा में शामिल होंगे। एसएससी मध्य क्षेत्र के निदेशक राहुल सचान ने बताया कि मध्य क्षेत्र में कुल चौदह हजार एक सौ छियासी परीक्षार्थी शामिल होंगे। अगली खबर है, ऑनलाइन आवेदन 18 फरवरी 2021 से बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा और परिणाम 20 से 25 जून के बीच जारी किया जाएगा। अगली खबर है कि सहायक अध्यापक भर्ती को लेकर है। सहायक अध्यापक भर्ती की लिखित परीक्षा में अब होगा एक प्रश्न, बहुत बड़े बदलाव की तैयारी है। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई, इसे आपको समझना होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि एडेड जूनियर हाई स्कूलों की शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा से पहले इसके शासनादेश में लगातार बदलाव चल रहा है। एक माह के भीतर दो शासनादेश जारी हुए हैं और दोनों निर्देश स्पष्ट है। सहायक अध्यापक भर्ती की लिखित परीक्षा सिर्फ एक प्रश्नपत्र ही होना है, जबकि आदेश में दो प्रश्नपत्रों का जिक्र है, इसलिए तीसरा शासनादेश जारी होना तय है। भर्ती का विज्ञापन 18 फरवरी 2021 को जारी किया जाएगा। प्रदेश के तीन हजार उनचास अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में एक हजार आठ सौ चौरानवे पदों पर भर्ती होनी है। तो सवाल है कि शासनादेश कब आएगा, तो शासनादेश बहुत जल्द आने की संभावना है, तो आप लोग इंतजार करें। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है, इसके बारे में आपको जानकारी होना आवश्यक है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जूनियर हाई स्कूल भर्ती में चार विषयों की भर्ती हो रही है। इसके पहले 2013 में परिषद के उच्च प्राथमिक स्कूलों में सिर्फ विज्ञान व गणित की भर्ती हुई थी। सहायक अध्यापक पद के लिए इन विषयों के साथ ही प्रधान अध्यापक का परिणाम जारी किया जाएगा। तो जो विषय परिणाम आएंगे उसके साथ प्रधान अध्यापक का परिणाम जारी कर दिया जाएगा। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, आप लोग अपनी तैयारी करते रहे, आगे कोई जानकारी मिलेगी इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। अगली खबर है, 22 मार्च के बाद जारी होगी अधिसूचना, त्रिस्तरीय panchayat chunav 24 अप्रैल से पहले पूरी की जाएगी मतदान की प्रक्रिया, मतगणना 27 तक। यहाँ पर बताया गया कि जिला पंचायत अध्यक्ष व ब्लॉक प्रमुख का चुनाव मई में होगा। एक जिले में चार चरणों में हो सकता है चुनाव, तो यह पहले से ही संभावित था कि चार चरण में चुनाव होगा, इसमें दो राय नहीं है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि 19 मार्च को योगी सरकार के चार साल पूरे हो जाएंगे, सरकार को समारोह के लिए पर्याप्त समय मिल जाएगा। 30 अप्रैल तक हाईकोर्ट के आदेश के तहत हर हाल में पूरी कर ली जाएगी panchayat chunav की विधिक प्रक्रिया। तो ऐसा योगी सरकार का कहना है। तैयारियां हो रही हैं, समीक्षा की जा रही है। यहाँ पर अगर आपको थोड़ा विस्तार से जानना तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि राज्य सरकार भले ही पंचायतों के आरक्षण का काम 15 मार्च तक पूरा कर राज्य निर्वाचन आयोग को ब्यौरा उपलब्ध करा दे, लेकिन त्रिस्तरीय panchayat chunav कार्यक्रम की अधिसूचना 22 मार्च से पहले जारी नहीं होगी। जैसा कि मेरे द्वारा आपको बताया गया कि मार्च के अंतिम सप्ताह में अधिसूचना जारी होगी। जो डेट बताई गई थी 26 मार्च, जो मेरे द्वारा आपको डेट बताई गई 26 मार्च, तो आपको बता दें कि 22 से लेकर 27 के बीच अधिसूचना जारी की जाएगी। आप इसको नोट कर लेना, जो मेरे द्वारा आपको बताया जा रहा है वही होने वाला है। अगर आपको इसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं आपको इसी प्रकार की जानकारी समय समय पर देता रहता हूं। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।